मप प्राइब्थ दूसरा तीवर प्राइब्थ और तीसरा तीवर तम प्राइब्थ दूसरे नंबर का हमारा कर्म अगर हमने बहुत बैकार कर्म है हमारे बहुत तकलीफ है, बहुत कष्ट है, बहुत दुख है, शिव महा पुरान की कत्था करती है, कि सद्गुरु की शर्ण चले जाओ, संत महात्मा, जोगी, सन्यासी, तपस्वी, साधक, उपासक, कोई सद्गुरु के पास जाकर निवेदन करो, तो कुछ हमारे पूर्वका करा ह हुआ पाप कटना प्रारंब हो जाएगा, हमारा पुराना पाप धीरे धीरे कटेगा, सद्गुरु के, फिर एक निवेदन करूंगा, जीवन में अगर बहुत तकलीफ है, बहुत कष्ट है, आपको पहले भी कहा, फिर कहते हैं, पनात्री पड़ेगी, जो माग महिने में शिवरात्री पड़ती है, उससे भी प्रबल शिवरात्री, ये शिवरात्री, निस वर्ष के दो बार गेप करने के बाद, 183 वर्ष के बाद आएगा, और 183 वर्ष के बाद फिर इसमें की शिवरात्री प्राप्त होगी, और 183 वर्ष किस ने देखे, कौन ने देखे, और निवेदन करूंगा अगर जिंदगी में थोड़ी सी तकलीफ है, दुख है, कश्ट है, परिशानी है, तो उस शिवरात्री को हाथ से मत जाने दे, आपको पहले भी कहा कि क्या क्या वस्तू भगवान शंकर को हम रात्री के समय पर चड़ा दें, जिससे हमारा रोक समाप तो हो जाए, हमारी बिमारी समाप तो हो जाए, हमारे जीवन में सुक, समर्द्धी, लच्मी आ जाए, वो समर्पन का भाव और शिवरात्री आने में दे रही है, और आपके जीवन में बहुत कष्ट है, बहुत कष्ट, महाराज, पांच कमल गटे, पांच बेल पत्र, तांबे के लोटे में जल भरकर रख लीजी, सीधे हाथ पर उस कलश को रखो, जिसमें पांच कमल गटे और पांच बेल पत्र रखी है, श्री, शिवाय, नमस्त उभ्यम, शिव महा पुरान का मूल मंत्र, जैसे भागवत का मूल मंत्र है, ओम नमो भगवते वासुदेवा, शिव महा पुरान का मूल मंत्र है, श्री, शिवाय, नमस्त उभ्यम, इस मंत्र का पांच बार स्मर्ण करकर, आपको जो तकलीफ है उसको हिर्दय चित्य से धरकर मस्तक से कलश को लगाकर किसी एकांटेश्वर महादेव उपर में एकांटेश्वर महादेव मतलब अबने गाउं से नग़र से शहर से जो बहार खेड़े में हो बिलकुल बहार जिस शिवलिंग पर कोई पूजन करने ना जाता हो एकान तो में बेटे हो जंगल में बेटे हो कहीं किसी विरप्ष के नीचे बिराज मान हो ऐसे एकान तिश्वर महादेव पर अपनी कामना करकर वो जल समर्पित कर दो एक बेल पत्र एक कमल गटा उठाकर अपने घर पर ले कर जाओ जो तकलीफ बहुत जादा हो रही है पांच दिन में आपको मालूम पड़ जाएगा पांच दिन में अंतरा जाएगा शिव का अनुमोदन करो शंकर का इसमर्ण करो महाराज यह अश्विन का जो अधिकमा से 183 वर्ष के बाद बापिस आएगा योग यह योग पहले मिल जाता 19 वर्ष में पर अब मिलेगा 183 वर्ष एक कि नी माता जी का प्रिष्ण था वो ध्यान में नहीं आ रहा है वो कहां से थी कि उन्हें प्रिष्ण किया था वाटसब पर लिखा हुआ आया था कि उनके घर में कोई बहुत जादा बिमार पड़ा हुआ है और बहुत बुजूर गया है लगवग लगवग 95 साल की है और शरीर गल गया शरीर में कीड़े पड़ रहे है शिष्टर को बुलाते हैं डॉक्तर को बुलाते हैं तब उनको साफ करते हैं शरीर इतना गल चूगा उसके लिए क्या करना चाहिए एक निवेदन करूंगा एक भगवणी में गेहूं रख लीजिए पात्र में गेहूं जो बहुत बुजूर्ग हो चुकी हैं कीड़े पड़ रहे हैं शरीर में आपने एकादशी दे दी गीता जी करवा दी पाट करवा दिया गउदान करवा दिया मौक्ष कारवा दिया सब कुछ करवा दिया तो भी मुक्ती नहीं मिल रही है तो पात्र में गेहूं रखकर उन माता जी की सीदे हाथ की तीन उंगलियां उस गेहूं में डालकर उनका नाम और गोत्र बोलकर वो गेहूं गाय को खिला दीजिए पात्र किसी तो कर सकते हैं, इतना कष्ट अगर भोग रही है कि शरीर गल चुका है, कीड़े पड़र रहे है शरीर के अंदर, और सारी खाल टपक टपक कर गिर रही है, तो उनकी मुक्ती हो, उनका मुक्छ हो, इस माता जी कह रही है कि अमने गीता जी सुना दी, पाठ कर दिया, सब कुछ कर दिया गओ दॉसे सब दिए पर मुक्ति नहीं खिवका शंकर मेरे बापर विश्छनात मेले घर से चेंडन करूंगा अबने ब्रह्मा प्रह्म लोक में में रहते हैं और भगान विश्न बेकुंक में रहते हैं मृतिव कोई डेव है तो वह महादेव प्रतवी का अगर कोई देवता है तो वो देव अधिदेव महादेव है पर हमारी आदत है हम पडोस की काकी आती है तो उसको प्रणाम करते हैं मासी सास आती है तो उसको नमन करते हैं चाची सास आती है तो उसको नमन करते हैं और घर में सास बेठी रहती है उसको कभी नमन न कर रहा हैं सारे 33 काओटी देवताओं कर रहा है पर भू लोक का इस अधीदेव महादेव का हम कितना स्मयन कर रहे हैं हम तो भगवान शंक्र के मंदिर में भी जाते हैं तो चल करते ज़ अज लोटा उठा लिया, पानी भर लिया, संकर जी चड़ा दिया, लोटा दूसरे का, पानी दूसरे का, मंदिर भी दूसरे का, पानी चड़ा दिया, वो इतनी साती बत्वा मान, सिर्फ पल्लू मल्लू रे कि ऐसे पानी चड़ा है, संकर बगमान भी सोचे काय को नुटंकी करे र और अगर मंदिर का पानी लिया है, मंदिर का लोटा लिया है, तो एक रुपए लोटे का किराया, और एक रुपए जो लाइट जली, पानी बहरा, जिस पुझारी ने, उसका 2 रुपिया दान पेटी में डाल, तब जाकर तु संकर को पानी चड़ाएगी, तब संकर उस जल को तूज़े करता है किसी कि लगी लगाई धाली मिल जा पूजन की और तुम पल्लू लेके कुंकू चावल रोली बोली सब चड़ा थो और बिचारी बाद में आप रो देखे तो हैसा जाए क्या है तो बगवान सुचार करेगा लगवाने स्टीकार निकरे फेंड की बेदन है कि मेंडक मत बनो रही अच्छे से सेवा करो थोड़ी करो पर अच्छी करो घर से पानी लेकर जाओ कल कोदवाली चुराय से अमर शीयोर के कोदवाली चुराय से कोई बहन जी आहीं थी 33 माल पुह लेकर कि गुरुजी संकल्प करा दो हमने का पानी लाओ तो कि तुमारे यह नहीं है हमने का हमारे यह तो कुवा है यह चावल लाओ तो कि गुरुजी पूजन मंडप में होंगा चावल जरासा हमने कब आपिस घर जाओ निकलो कितनी बार भागवत सुनी राजा बली के दरवाजे पर बामन भगवान खड़े हैं राजा बली बामन भगवान से कहता है परभू आपके एक हाथ में चत्र है दूसरे हाथ में कमंडल है तो राजा बली कहता है आपके कमंडल का जल दे दो मैं संकल्प छोड़ देता हूं बामन भगवान कहते हैं राजन अगर मेरे कमंडल का जल लेकर तु संकल्प छोड़े तो कुछ मिलना है क्या अरे बोलो तो विश्णु पुराण में तो यहां तक लिखा है कि किसी का लगा हुआ दिया, किसी का दिया मंदिर के अंदर रखा था, तुमने अपना डबा खोल कर, बत्ती निकाल कर, उसके दिये में रख कर, जला दी और सोच दिये कि में ने खूब उसका तो फली नहीं मिला, विश्णु पुरान कर रही है, खुद का दिया, खुद की अबाती, खुद का दीप, अगर जलाती तो फल मिलता, किसी मंदिर में तुम रोल डबी लेकर जाओ, बत्ती लेकर जाओ, मना नहीं है, पर उस मंदिर में पहले से पांच दिये, साथ द तो जलाओ, दूसरे के रखे हुए दिये में, पचास बार बाती जला करा ना उसका कोई फल नहीं मिलने वाला, उसका कोई फल नहीं हमादा, तो यहां तो स्वयम भागवत कर रही है, राजा बली के सामने बामन भगवान करते हैं, राजन तेरे कमंडल को लेकर आ, उससे संकल्प छोड़, अगर मेरे जल का संकल्प छोड़ेगा, तो उसका कोई फल नहीं मिलने वाला, राजा बली अंदर गया, जाकर भी उसने कर्म ब शुक्राचारजी का कमंडल उठा कर लाया, इसलिए शुक्राचारजी कमंडल के अंदर जाकर बेड़ गया, एक आँख लगा कर देखते रहे, जल बहार नहीं निकल नहीं दिया कि मेरे कमंडल का जल कैसे निकल जाकर वाला, फिर भी राजा नहीं माना, तब एक कुसा राजा बली की पूरी सत्ता चली गई पूरी सत्ता मात्र कमंडल के जल के कारण चली तो आप जगर दान करने जा रहे हो आप तन्या दान करने जा रहे हो आप गवदान करने जा रहे हो आप बस्तर दान करने जा रहे हो आप मालकुय का दान करने जा रहे हो आप स्वर्ण दान संकल्प छूटा आपके घरों में छड़वाया गर के अंदर और 15 अक्टुम्बर को जो शिवरात्री का उस्सव रात्री को 9 बचकर 20 मिनिट से 10 बचकर 20 मिनिट पर इसी टीवी चैनल पर जो हम कराएंगे उसका संकल्प आप अपने घर में बेट कर छोड़ना यहां नहीं अगर कोई यहां आता भी है तो साथ में पानी की बॉटल लाओ चावल लाओ पूजा की थाली लाओ फिर बेठाओ अपना संकल्प अपना होना उसका फल हज्जारो गुना प्राप्त होता है दूसरे का जल दूसरे का चावल स्विकार कर लिया उससे फल की कामना नहीं है मि चार गंटे तक तुम धोलग बजया बजया के गाओ तांबा कंडा में ता तो धरा पानी और नीन आए भोला नवा के रहूंगी बोले को अपना बना के रहूंगी संकर भगवान भी बोले पूरी राध गाय तो भी नियाओं में तो जया राय को है बोलेणार के लिए अगर की जरुवत नहिए है झंकर को मनाने के लिए बहूत साधना करने की भी जरुवत नहिए संकर तो करते हैं तीन बार तालीव एजादो, बम-बम भोलगो, तने मेडियोतो, पानी निवी चढवाः चलेगा, ताली निवी बजाए चलेगा, बम-बम निवी बोला चलेगा, षंकर कश्षिव महापुरान की कता करती है, इतना वीना बने तो मेरे मंधिर के सामने से निगल और चले या उतने में भी काल्यान कर दूूंगा ये भी ना बने तो मेरे मंधिर का सिखले चिखले झाले आपम मात्रIST खारल खुण wszyscyri जि lending कर देता हूं समौन take कर देता हुं तेरी जिंदगी खुषियों से है शुटकरं उतनें भी संतुष्टी आ कि उतने में भी संतुष्ड कि शंकर का अनुमोदन करने वाला शिवका समर्ण करने वाला है तुक अगर मालुम पड़े कि प्रारब्द के कारण कोई कर्म के कारण हमें मिल भी रहा दो वो समाप Iranian और बाबा से ना बोला सब दुख काथो माझा ऑलिभा बस करपा कर कर मेरे दुखों को काथ लें अबाबाल देश बुजूर्ग से कहते हैं तुम्हें कर्म का भोग भोग ना पड़े कि बाबा कि ये कर्म का भोग मनुष्य क्यों भोगता है संक्तर कहते हैं पूर्व में जो करकर आयो उसके अनुसार फल मिलता अभी दो दिन पेले की कथा याद करो कथा में कहा था को भगवान ने धन दे दिया जिसके घर में ददस नोकर लगे और घर का मालिक इतना चड़ा पहन कर टीसट पहन कर कुट्टे को छीची करा रहा है तो किसी ने प्रिष्ण किया था गुर्देव इनके घर में ददस नोकर लगे इनके घर के बच्चों को तो नोकरानिया पाल रहें दासिया पाल रहें और सेड़ जी अच्छा चड़ा पहन के टीसट पहन के कुट्टे को छीची करा रहा तो यह कहीं लिखा अरे गरुन अर्निंग बाक में तू करा रहा है तुमने भी देखा हो गर जित्ते लोग टीवी पर गथा सुन रहें चाहीं बताओ इमानदारी से अपनी अपनी सुक्रती बेज ना हो वाट्सप पे जरू कि देखा हो किंदेखा अनुध सुरी हो कुत्तत इंस गुमाए पाइन जाय तो फे इंद्द ली कुट्टि न ले पर तुक्त इसे को महर है तै न लोग कुट्त आसे भूमाख वै अगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा तू बच नहीं पाएगा कर्म का भोग भोगना पड़सी पड़ेगा चाहे रो के भोगो चाहे हसके दो इसलिन निवेदा ने खो बढ़िया चका चक खाओ पियो मोच करो जिंदगी अलमस्त जियो कितनी भी जिंदगी में दुखाए रोना नहीं सुखी रहना मुस्कुराते रहो क्योंकि आखरी में जो फोटो टंगेगा वो तो मुस्कुराने वाला ही टंगेगा तुम बले जिंदगी कितनी भी रोके नहीं करो जित्त वरत्ती को लगाओ भजन में किर्तन में इसमर्ण में जितना समय गया जाने दो जो बचा उसको शंकर में लगा दो शिव में लगा दो कर्म का भोग भोगणा गती को प्रारब्द की दूसरी जो प्रारब्द की गती है उसको गहा तीवर प्रारब्द इसको अगर तूम भोग रहे हो दुक अया है संत में नहीं जाकर कहो दूक मिटेगा तीस राहे तीवर्तम प्रारब्द इस प्रारब्द में अगर बहुत जादा दुख आ गया तो कुछ ना करिये एक काम करो एकांत में बेटकर शिव का इस्मर्ण करिये शंकर का बज़ बटकेश्वर महादेव और पिपलेश्वर महादेव पिपलेश्वर महादेव जिस जगहा पर ददीची रिशी की धर्म पत्नी सुवार्च के सम्मुक में ददीची रिशी के प्राण देवता ले लेते हैं अस्तियों का कंकाल हो जाते हैं ददीची बाबा उनकी धर्म पत्नी रोती हुई अपने पेट पर पत्थर मारती है गर्ब को नश्ट करने के लिए वहां शंकर भगवान प्रगठ होते हैं पीपल के पेड के नीचे शिवजी का नाम पिपलेश्वर महादेव हुआ जो बालक पीपल के पेड के नीचे जन्मा उसका नाम पिपलाद हुआ दो महादेव अपनी पुस्तिका में लिखकर रख लो एक बट के श्वर महादेव और एक पिपले श्वर महादेव अदालत में कोई कारवई चल रही है अदालत में कोई केस चल रहा है अदालत में कोई बात चल रही है नहीं जीत मिल रही नहीं विजय मिल रही हार गए पे कर चड़ाओ जिसके साथ केश चल रहा है और तीन चम्मच दही चड़ा कर उस दही को उठा लो और रुमाल पर उसके चापे लगा लो सफेद रुमाल पर भगवान चंकर की पूजा अरचना करकर जल में विश्वर जन कर दो बटकेश्वर महादेव का नाम लेकर और उस रु चाहे कैंसर जैसा हो लीवर हो किटनी हो कितना भी बड़ा रोग हो भगवान पिपलेश्वर महादेव का इस्मर्न करिए पीपल के नीचे शंकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन अर्चना करिए उस पर शह चड़ाई कि पीपल का ब्रक्ष आंवले क ब्रक्ष शमी का ब्रक्ष बिल्पत्र का ब्रक्ष ये ओशदी पूर्ण है महाराज डाक्टर ने कह दिया डाइलेसे स्कराना जरूरी है तो एक बार इस्यू महापुरान का उपाई जरूर करना डाइलेसे स्कराने से पहले पाच छोटे छोटे पीपल के पत्ते लेना, शंकर जी का शिविलिंग का निर्मान पीपल के पेड के नीचे करना, मट्टी का पार्थी शिविलिंग, निर्मान करकर उसकी पूजन करकर बेलपत्री पाच चड़ा कर पाच पीपल के पत्ते, पाच शमी के पत्ते शंकर पर जिस व्यक्ति को डाइलेसेस का बोला है उस व्यक्ति को पांचो पत्ते पीस कर चान कर पिला देना तीन दिन बाद फिर जाकर डाक्टर को चेक करवाना डाक्टर डाइलेसेस का मना कर देगा लीवर किडिनी अपना काम करना प्रारम कर देगा पीपलेश्वर महादेव की पूजन, पीपल के पत्ते की आउशधी, जीवन का सुख दे जाती है, कोई पीपलेश्वर महादेव सहज नहीं है, महाराज, कितना विचित्र वढ़ना ने प्रेक्टिकल जरूर करना, सी और वाला महाराज कहीं जूट तो नहीं बोल रहा, और व शिम महापुरान की लेखनी है, बेदवियाज जी महाराजवर नन करे गलत नहीं कर से, किसी को बहुत खुन निकल रहा, बहुत, एक्षिनेंट हो गया, खुन पर खुन निकल रहा है, उसको अगर होश है, और वो होश में है, तो पाँच पीपल के पत्ते किसी भी विरक्ष के तोड़ कर, पिपलेश्वर महादेव का नाम लगकर उसको खिला दो चबा चबा कर, उसी समय खुन निकलना बंद हो जाए, रतबन, पिपलेश्वर महादेव का मात्र इस्मर नहीं सुख दे जाता है, आनन्द की अनुभूती करा देता, मात्र पिपलेश्वर महादेव, बहुत बड़ा आपरिशन कराने जा रहे हो तो उसके पंदरा दिन पहले पिपलेश्वर महादेव का पूजन करकर अर्चना करकर भगवान शिव का इस्मर्ण करकर पीपल के पत्ते की माला बना कर हनवान जी को चड़ा कर फिर आपरिशन के लिए जाओ जिससे दोसरी बार आ जरुवत ना पड़े शरीर का जिसका उपरेशन है वह अच्छा हो जाए पिपलेश्वर महादेव भगवान शिव को घड़ दानियों सब्सक्राइब